Yama Buddha कौन है? आप में से बहुत लोग इनका नाम जरूर सुने होंगे। अभी हाल ही में एक रियलिटी शो का वीडियो वायरल हुआ था जिसमें रफ्तार ने इनका जिक्र किया। तो अगर आप इस लीजेंड को नहीं जानते तो Yama Buddha एक Nepali Rapper थे जिन्होंने ने पॉप को एक अलग मुकाम तक पहुंचाया है। इन्होंने कई रैप म्यूज़िक बनाए हैं और इनके साथ ही सॉन्ग बहुत ही ज़्यादा लोगों को पसंद है। रिपोर्ट्स के मुताबिक Yama Buddha ने वर्ष 2017 में लंदन में अपने बाथरूम में सुसाइड कर लिया और उनके गुजरने से नेपाली म्यूज़िक इंडस्ट्री को बहुत बड़ा नुकसान हुआ। मुझे खुद नेपाली लैंग्वेज नहीं आता, मगर उनके साथी सॉन्ग में कुछ तो बात ज़रूर है।